जैन साथियो, वेलकम बैक आगेन मैं चैनल अनिलार मेरेडर ब्लॉक्स दोस्तों आप लोग अपने घर पर स्वस्त होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों जैसा कि आप लोगों के लिए हमेसा टाइम टू टाइम कुछ ऐसे इंपोरेंट वीडियो लेगा आता रहता हूं ज जाता है कहीं कुछ न कुछ कहीं ऐसी चीजों में फच जाते हैं जिसके पैसा है डूब जाता है तो मैं यहीं चाहता हूं कि आप अपना पैसा कहीं न डूबाए आप कहीं ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट करें जहां पैसा भी आपके हाथ में रहे और दो-चार साल बाद या आपने इसको बहुत ही अपने फीचर के लिए यूज करना है दोस्तो तो एक अच्छे रिटन के साथ आप जो पैसा जो है इन्वेस्ट करने के सुरक्षित तरीके कौन-कौन से हैं वह आज मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को यहां पर बताना है तो वीडियो को यहां तो पैसे जो है नीवेस्ट करने का सबसे करने का जो तरीका है वह सभी का एक क्या अपना-पना होता है को हर को supposedly है तो आफंडिन को पैसे को डीने की जो है उसकी capacity पर निर्वर करता है कि वो कितना risk ले सकता है ठीक है ना प्रन्तु यहां पर क्या है defense person और salary person की लिहास से हम यहां पर बात करेंगे इस वीडियो के अंदर कि salary person को कहें investment मिल सके आपर ठीक है ना तो सबसे पहले सेविंग की आदर डालना अत्यांता बस सकता है दोस्तों आपने हमेशा अपने अंदर यह भामना जगानी है अपने अंदर यह हमेशा रखना है कि मुझे saving हमेशा करनी है कि यह बहुत important part है life का दोस्तों अगर आपका savings नहीं है तो आपके पास कुछ नहीं है इसके लिए आप किसी भी एक ऐसे plan में invest कर सकते हैं जो आपको प्रती मिहना कुछ amount deposit करना होता है आपको उसके लिए कि अगर आपको कुछ एक अपने ऐसा amount fix कर लेना है क कि मुझे अपना salary में से इतनी fix income बचानी है मुझे कहीं एक जगा deposit करनी है ठीक है ना salary person को को है 30 से 50% तक saving करनी चाहिए दोस्तों मेरा यह मानना है यहाँ पर आप बात करते हैं कि इस saving को कहा investment करें तो बात करेंगे हम एक example के रूप में आपको यहाँ पर समझाने बाला हू क्योंकि इसमें return तो fix होता है जो कि bank FD से भी जड़ा रहता है और इसे कभी भी निकाला जा सकता है return fix होने के कारण risk भी नहीं रहता है तो पूरा amount AFPP में invest करना जो है return के लिहाँ से ठीक नहीं है इसमें नुकसान यह है कि आप जो है इसमें नुकसान क्या होता दोस्तों नुकसान यह है कि आप एक साथ पूरा amount नहीं निकाल सकते हो केबल 75% ही एक बार में निकाल सकते हो बात करते हैं interest भी जो इसमें 8-9% के बीच में रहता है जबकि महंगाई दर ही 5% है जिससे पैसे की जो value में जो है केबल 3-4% की बृद्धी होती है salary person को अलग अलग जगा पर निवेस करना चाहिए जिसमें risk भी average हो और profit भी अच्छा हो तो इतना तो आप जानते हैं कि बीना risk के क्या है आप अपने पैसे को अधिक speed से नहीं बढ़ा सकते हो इसलिए आपको थोड़ा सा risk भी लेना जुरूरी है यहां risk से मतलब है mutual fund SIP या equity market से है जिसमें share price है वो कम ज्यादा होता रहता है आप पैसे को जो है कैसे investment कर सकते हो किस तरह से investment करने का सोच सकते हो वो आपको मैं यहां पर बताता हूं दोस्तों तो यहां पर क्यारना क्या है आपको अपनी saving का लगब 50% पर जो 50% tax है जो वो savings scheme में जो है निवेस करना है आपने जिसमें मुख्यता एफ पीपी फंड हो गया पीपी एफ हो गया या सुकन्य समुझ दी हो जना है यह investment आपको guarantee के साथ 8-9% यहां पर return देगा साथ में tax saving में भी help करेगा second point की बात करते हैं इसके बचे हुए 50% को दो हिस्सों में divide कीजिए जिसमें 20% तथा 30% है यदि आपकी risk लेने की ability अधिक है तो आप 30% को SIP equity में invest कर सकते हो जिसमें returns 13-15% तक मिल जाते हैं बात करते हैं next point की 3rd बचे हुए कि बचे हुए 20% को आप क्या कर सकते हो 20% को आप क्या है debt mutual fund के अंदर निवेस्ट कर सकते हो जिसमें risk बहुत कम होता है तथा returns जो होता है 9-11% मिल जाता है ध्यान रखें कि SIP में निवेस्ट करने वाले पैसे को अधिक से अधिक समय तक invest करके रखें कम से कम 5 साल SIP में invest कियेगे पैसे को पहले 2 साल में बिलकुल ना निकाले SIP में उतने ही पैसे को निवेस्ट करें जिसे आप लंबे समय तक निवेस्ट करके रख सकते हो यदि इस परकार आप पैसे का निवेस्ट करने के होने वाले फाइदे के बारे में जानना भी जुरूरी है इस परकार से निवेस्ट करते हैं तो नुकसान का जो risk होगा वो न के बराबर रहेगा क्योंकि 50% सेविंग पर आपको क्या है risk free returns यहां पर मिल रहा है यदि बचे होए 50% पर आपको returns कम भी मिलता है तो AFPP fund से मिलने वाले returns यहां वो cover हो जाता है आप आपकी जानकारी के लिए यहां पर बता दो दोस्तों कि SIP तथा mutual fund से में जो नुकसान होने के भी chances तभी होते हैं जब आप उन्हें 100 term के लिए निवेस करते हैं लंबे समय तक investment करने से AFPP से कम returns मिलने के chance बहुत कम है दूसरी तरफ यदि आप अपने mutual fund या SIP के समान्य तोर प आप अपनी saving को जो है invest कर सकते हो दोस्तों यहां पर मैं बता दोस्तों यह जो मेरे जो है निजी विचार हैं जो आपके विचारों से अलग हो सकते हैं और आप अपने पैसे का जो है invest करने से पहले अच्छी तरह से research जरूर कर लें जो मैंने यह इस वीडियो के अंदर बता अच्छी लगती है research किजिए research करके आपको वहां पर कोई भी चीज अच्छी लगती है तो वहां पर आप इनिवेस्ट जरूर कीजिए दोस्तों और अपने पैसे को सेंट कंडिशन को जुरूर पढ़ लीजिएगा और हर चीज को वहां पर कहा है research करने के बाद ही आपने इस चीज के ओपर काम करना है ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं इसी तरह next information video के साथ तब तक के लिए दोस्तों जैहिंद चैभारत